दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी के house plan की, जो कि बहुत ही बेहतरीन house plan होने वाला है। मैंने यहाँ पर विद कार पार्किंग design किया, आपको यहाँ पर एक कार पार्किंग दिया और साथ ही साथ स्पेस दिया, फ्रंट में स्पेस और बेडरूम वगैरह सबकी व्यवस्था है। यहाँ पर आपको लेटरिन, बाथरूम और एक पोर्च भी मिलता है और वेंटिलेशन की प्रॉपर व्यवस्था है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी का आज हम house plan design कर रहे हैं। हालांकि काफ़ी सारे मॉडल हमारे चैनल पर पड़े हैं ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी के, बट डिफरेंट डिफरेंट रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग अलग नक्शे हो सकते हैं। तो वही हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो काफ़ी दिनों से कमेंट कर रहे थे, मैं लगातार देख रहा था उनका कमेंट कि सर मुझे ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी का house plan चाहिए। तो उन्हीं के डिमांड पर ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके रिकमेंडेड रिकमेंडेशन से हम वीडियो क्रिएट करें तो आप हमें कमेंट करें। और अगर आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया गया, वहाँ पर जाकर हमारे आप व्हाट्सअप नंबर पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हालांकि वो सर्विस पेड होगी, आपको पैसे देकर किसी भी स्कूल का, घर का, रेस्टोरेंट का, बिल्डिंग, किसी भी टाइप की बिल्डिंग का मैप क्रिएट करवा सकते हैं। वो भी आपका टू डी और थ्री दो, थ्री, थ्री डी दोनों होगा। तो चलो आज का जो टॉपिक है ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी, उसे हम स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। दोस्तों, जिस plan की हम बात कर रहे थे वो यह plan है ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी का, और इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही बेहतरीन plan मैंने design किया है, हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को design किया। modern house plan है। यहाँ पर आपको स्टाइलिश चीज़ें भी मिलती हैं और साथ साथ रूम वगैरह भी मिलता है। तो इसी को हम डिस्कस करेंगे। फ्रंट से इसका रोड है, ये देखिएगा ये रोड निकला हुआ है। ये आपका फोर व्हीलर यहाँ पर बीस बाई चालीस विथ कार पार्किंग है। तो कार पार्किंग ऊपर चढ़ाने के लिए आपको यहाँ पर स्लोप मिलता है, इससे आप चढ़ा पाएंगे। तो ये इसका फ्रंट लुक है, आप देख पा रहे होंगे। या थोड़ा डिजाइनिंग भी मैंने किया है फ्रंट का, ये देखिए डिजाइनिंग का पार्ट भी किया है, ये आप चाहे तो करवा सकते हैं। तो सबसे पहले इसके हम ग्राउंड फ्लोर पर आपको ले चलेंगे। तो ये इसका दोस्तों ग्राउंड फ्लोर है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो ये इसका ग्राउंड, ये दोस्तों जो आप देख रहे हैं बीम सा, ये बीम है, इसको आप इग्नोर करें, ये क्योंकि सेकंड फ्लोर का है, यहाँ पर शो कर रहा है किसी कारणवश। तो ये देखिएगा पूरा फ्रंट है, यहाँ से आप जैसे ऊपर स्लोप से चढ़ेंगे, ये इसका मेन डोर है। तो ये आपका रेलिंग देखिएगा, थोड़ा स्टाइलिश रेलिंग मैंने design किया है। और जैसे आप एंटर करते सबसे पहले आपको कार पार्किंग मिल जाती है बड़ी सी, ये देखिएगा ये आपका, ये सारी चीज़ें आपका यहाँ पर छः फीट का अप्रॉक्स पार्किंग के स्पेस, जहाँ पर आप फूल वगैरह पेड़ पौधे लगा सकते हैं। फिर इसके बाद आपको मिल जाता है एक स्टेयर। इस स्टेयर के माध्यम से आप ऊपर जाएंगे, थोड़ा सा टर्न होकर अंदर की तरफ आ जाते हैं। ये कार पार्किंग का स्पेस हो गया, ये आपका गार्डन हो गया छोटा सा, ये स्टेयर्स हो गई, ये आपका लेटरिन और बाथरूम कंबाइंड काफ़ी बड़ा सा है, ये मैंने यहाँ से डोर दिया है। इसके बाद ये पूरा पोर्शन एक सेपरेट है आपको, जो बाहर यूज कर सकते हैं। इसके बाद एंट्री करते हैं आप मेन डोर से अंदर, और ये एक विंडो वेंटिलेशन के लिए।
जैसे आप यहाँ एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आपको एक पोर्च मिल जाता बड़ा सा। यहाँ पर आप रूम भी design करना चाहते हैं तो ये रूम भी आपका design होगा। ये लगभग तेरह फीट का रूम है दोस्तों, तो ये दस फीट दस बाई बारह का ये design हो जाएगा फिलहाल, लेकिन मैंने ओपन रखा है। यहाँ पर पोर्च अपना सोफ़ा वगैरह लगा सकते हैं गेस्ट के लिए। इसका ये पीछे आपको एक बेडरूम मिलता है बड़ा सा, जिसमें एक आपको विंडो और एक डोर मिल जाता है। साथ साथ ये आपका एक ओपन स्पेस में किचन मिलता है। अगर आप इसे क्लोज करना चाहें तो क्लोज करके यहाँ पे वॉल खड़ी करके क्लोज भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने उस ओपन स्पेस दिया है इसमें आपका कोई प्रॉब्लम ना हो। सबसे पीछे आपको मिल जाता है दोस्तों वेंटिलेशन के लिए जाल, अगर आप रखवाना चाहते हैं ऊपर तो ये चार बाई छः का जाल आप कॉर्नर पे रखवाएंगे तो इससे ये प्रॉब्लम आपकी इस रूम की वेंटिलेशन की और अंदर की वेंटिलेशन की सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो वेंटिलेशन के लिए ये ओपन स्पेस है, ये आपका एक बेडरूम है, ये किचन है, ये आपका पोर्च है, ये लेटरिन बाथरूम है, ये आपकी स्टेयर्स हैं, ये आपका गार्डन है छोटा सा, ये आपका कार पार्किंग का स्पेस है। तो ये पूरा ट्वेंटी क्रॉस फिफ्टी में, सो सॉरी फोर्टी में ग्राउंड फ्लोर का design है दोस्तों। फ्रंट लुक आपका ऐसा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो फर्स्ट फ्लोर बहुत ही बेहतरीन है। हालांकि जैसा कि मैंने आपको बताया था, देखिए क्या और सारी चीज़ें वही हैं। ये आपका बेडरूम, ये आपका किचन, बस ये जो यहाँ पर पोर्च था, ओपन स्पेस था, उसको मैंने एज एक रूम बना दिया है, बेडरूम बना दिया है। और इस बेडरूम के लिए डोर है, आप यहाँ चाहे विंडो भी दे सकते हैं। और इस रूम के लिए ये आपका यहाँ पर मैंने डोर दिया है। तो ये पूरा design पीछे का हो गया। इसके बाद फिर से वही यहाँ पर आपको बड़ा सा ओपन स्पेस मिल जाता है, जो आपका कार पार्किंग का स्पेस था, लेटरिन बाथरूम, और ये आपका मिल जाता है स्टेयर्स। ये भी आपका बड़ा सा यहाँ पर खूब बड़ा सा आपको जगह मिल जाता है। ये फ्रंट लुक है, यो जो कि मैंने स्टाइल थोड़ा दिया है। ये आपका बाउंड्री है जो मैंने रेलिंग लगा दी है, ये थोड़ा स्टाइलिश कर दिया है। ये आपका सब डिजाइनिंग का पार्ट है दोस्तों, आप देख पा रहे हो। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर हो गया। हम बात करते हैं लास्ट फ्लोर की। तो ये इसका लास्ट फ्लोर है, आप देख पा रहे होगे, मैं आपको बता दूं। और यहाँ पर ये आपका मैंने थोड़ा स्टाइलिश बना दिया है, ये देख रहे होंगे चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री है, ये रेलिंग है। ये आपका दोस्तों जो स्टेयर्स था उसको ढकने के लिए गुमटी बना दिया और फाइनली ये मैंने वॉल यहाँ पर क्रिएट कर दिया। तो ये ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी में आपका house plan design हो जाता है। ये थोड़ा डिजाइनिंग वगैरह मैंने किया है जो आप देख पा रहे होंगे। तो ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी में ये house
वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, आपको मॉडल कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। ये ट्वेंटी क्रॉस फोर्टी का जो मॉडल था विथ कार पार्किंग वगैरह जो मैंने सारा डिस्कस किया, आपको कैसा लगा और अपना हमें फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करवाएं कि जो मैं मॉडल क्रिएट करता हूँ वो आपको पसंद आते हैं या नहीं आते हैं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक या Instagram या व्हाट्सअप कहाँ जहाँ पर भी देख रहे हो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपका कोई भी रिकमेंडेड मॉडल है तो मैं कमेंट करके बता सकते हैं, या आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज़ कर सकते हैं जहां पर आप किसी भी टाइप का house plan करवा सकते हैं। Thanks for watching.